अगर आप लोगों के लिए और एक बहुत दिल्चस्त वीडियो लेके मैं आ गया हूँ आप लोगों के साथ थोड़ा सा टाइम बिताने के लिए तो आज आप लोगों के सामने दिखाऊंगा एक 12 इंच का स्पीकर जो की पूरा का पूरा फेराइट में होने वाला है और ये अगर आप लाइनर्स बनाने के लिए सोच रहे हो तो आपके लिए एक बेटर एंड फाइदेमंद ऑप्सन होने वाला है तो आज हम कौन से स्पीकर के बारे में बात करने वाले हैं चलिए सिधा का सिधा स्पीकर कौन सा है ये ही देख लेते हैं तो जी दोस्तों आज हम बा किया जाता है ताकि आपका liners का quality बरकरार रहे यह चोटा पैकेट में बड़ा धमा का होने वाला है दोस्तों 8 ohms के उपर 4 inch voice coil के अंदर आपका 600 watt rms power बाला speaker होने वाला है यह जिसका peak power आप 1200 watt तक ले के चल सकते हो इसका अगर design के उपर बात किया जाए तो बहुत ही बैतर इन से design बनाया गया है आपका heat reduction के लिए भी यहाँ पे छोटे छोटे air holes ventilation किये गया है ताकि जो अंदर में heat generate होगा वो यहाँ से बाहर आ जाएगा यहाँ पे देख सकते हैं आप जाली भी दिया गया ताकि यहाँ से कोई पत्थर का टुकड़ा आपका coil के अंदर या फिर काट का टुकड़ा आपके coil के अंदर ना जाए तो जी दोस्तों यह देखिए एमप्रो की तरब से यहाँ पे जो सिलिकॉन का कोन यूज किया गया है तोड़ा पंची टाइप का कोन है ताकि आपका डीजे हो या फिर लाइव हो उसमें आप लॉंग त्रो करके चलाना चाहे स्क्वेंसी रेस्पॉंस भी आपको बहुत अच्छा मिल जाता है इसका प्राइस सेग्मेंट के उपर अगर बात किया जाए तो प्राइस सेग्मेंट भी बता देंगे अभी फिलाल आप अगर यह वाला स्पीकर के साथ अपना लाइनर डीजाइन कर रहे हो तो मैं आपको करूंगा यह वाला एइचेप आप यूज करते हो दो पीस तो दो स्पीकर के साथ दो पीस मिलाके बहुत ही बढ़िया क्वालिटी बनेगा एंप्रो की तरब से एमडी 800 जो है आटोंस में यह पूरा नियोडीमियम में आने वाला है तो बहुत ही बैदरेंड क्वालिटी के साथ यह आपका बजेगा तो यहां पर अगर आप अपना लाइनर्स के लिए 12 चूज कर रहे हो तो एम प्रो क्यूं नहीं वाई तो चलो इसका साउंड टेश्ट भी थोड़ा सा देख लेता हूं अपना बेला उसे अपना लाइन शपना बहुत थोड़ा ख़ाईना सा लेल लेख लेगा हुआरा मैं चलो जब कर भी थेख लेख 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 झाल झाल